दोस्तों, हमारे YouTube channel palmistry and wealth में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि palmistry में ऐसे कौन-कौन से संकेत होते हैं जो कि जातक के हस्त पर होने पर उस जातक को शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने पर बहुत सारा धन लाभ करा सकता है। जी हाँ दोस्तों, palmistry में कुछ ऐसे संकेत भी होते हैं जो कि किसी जातक के हस्त पर होने पर जातक कभी भी शेयर मार्केट में लॉस नहीं देता तथा सदैव ही पैसे कमाता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं कौन से ऐसे मुख्य संकेत हैं जो कि किसी जातक के हस्त पर होने पर जातक हमेशा धन लाभ ही कमाता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं पहले संकेत से। दोस्तों, जब भी किसी जातक के हस्त पर इस प्रकार से मनी ट्रायंगल बनता है तो ऐसे जातक शेयर मार्केट में निवेश करके निश्चित रूप से पैसा बनाते ही बनाते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि हमने आपको अपने पिछले वीडियो में मनी ट्रायंगल के विषय में बताया था, यदि आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो तो आप हमारा वो वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे दूसरे संकेत के बारे में। दोस्तों, जब भी किसी जातक के हस्त पर मनी ट्रायंगल के साथ कुछ इस प्रकार से केतु ग्रह के स्थान पर केतु ग्रह प्रॉपर रूप से बना हो तो ऐसे जातक पहले संकेत वाले जातक से ज़्यादा धन प्राप्त करते हैं शेयर बाजार में निवेशित होकर। दोस्तों, अब हम बात करेंगे तीसरे संकेत के बारे में। दोस्तों, जब भी इस प्रकार से किसी जातक के हस्त पर मनी ट्रायंगल बना हो तथा उसके साथ केतु ग्रह के स्थान पर केतु ग्रह प्रॉपर डेवलप भी हो और उसके साथ ही यदि केतु ग्रह के साथ प्रॉपर इस प्रकार से फिश साइन बनता हो तथा उसका मुंह किसी भी ग्रह की तरफ हो, चाहे वह बुध ग्रह, चाहे वह सूर्य ग्रह तथा चाहे वह शनि ग्रह की तरफ ही क्यों ना हो, ऐसे जातक सबसे ज़्यादा धन कमाते हैं शेयर मार्केट में निवेशित रह के। दोस्तों, यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि शेयर मार्केट में यदि थोड़ा भी धन कमाना है निवेश करके तो मनी ट्रायंगल का होना सबसे ज़रूरी है। दूसरी बात दोस्तों, मनी ट्रायंगल के साथ साथ जातक को निवेशित रहना होगा, क्योंकि दोस्तों निवेश का मतलब अपने पैसे किसी कंपनी में लगा दिए। और दोस्तों, जैसा कि हम बैंक तथा एफडीज में निवेश करते हैं, अपने पैसे लगा के उसे छोड़ देते हैं, उसी प्रकार से दोस्तों यदि कोई जातक अपना पैसा किसी कंपनी में निवेश करता है, अर्थात उसे छोड़ देता है पैसे लगाकर कुछ समय के लिए, तो उसे हम निवेश कहते हैं। दूसरी तरफ दोस्तों ट्रेडिंग एक अलग चीज़ होती है जिसमें पैसों के लॉस होने की ज़्यादा संभावना होती है, क्योंकि ट्रेडिंग में कम पैसे से ज़्यादा पैसे कमाने के लालच में हमेशा लॉस ही होता है।
इसी वजह से दोस्तों हमने निवेश शब्द का इस्तेमाल किया, जो कि किसी भी जातक को हानि नहीं देता यदि उसके पैसे किसी अच्छे कंपनी में निवेशित हैं। तो दोस्तों हम बात कर रहे थे कि हस्तरेखा विज्ञान में वह ऐसे कौन से संकेत होते हैं जिससे यह जाना जा सकता है कि कैसे कोई जातक अपना धन शेयर मार्केट में निवेश करके कैसे आसानी से पैसे कमा सकता है। आशा करते हैं दोस्तों आपको हमारा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और हमारे वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।